बिश्मिल्लार्माण रहीम नापीदूर्वन रसूलिय आलारसूलिहल करी अस्तराम अलेकुम मेरा नाम मानी है हम अपने चैनल का आगाज कर रहे हैं जिसमें मैं आपको डिफरेंट डिशिस बनाना सिखाऊंगी जो आप असानी बना सकें चले मैं आज आपको बहुत आसान डिश भराना सिखा रही है जिसका नाम चिकन पोटैटो स्ट्यू है आपने इस से बहले कभी स्ट्यू में पोटैटो नहीं सुने होंगे लेकिन ये मेरी अपनी वह है रासिप्री इसलिए इसमें हमने पोटैटो शामिल किये हैं अब आप जो सब इंग्रीडियन्स देख लें ये हैं आदा किलो चिगिन हमने चे से साथ अदर प्याज लेने हैं ये प्याज हमने मसाले के लिए बनाने हम और ये प्यासदा दू दो अदर त्माटर हैं हमने आखर दम्म में डालने हैं और यह मसाले में डालने के लिए हमने अलग रखे हैं और आलू लिये हैं हमने चार से पांच अदर दही हाफ कप रसा द्रगा पेस्ट टू टी स्पून साबुद गरम मसाला जिसमें हर चीज च्रामेल है बादियान है एक बड़ी हिलाची है दो चोटी हिलाची है एक दार्च और जो आप यूज सकते हैं और वोवी इस्तिमाल जारा नमद लाल मिर्च भी टेस्पून टेस्पून हाँ टीज चाहिए दाल सकते हैं वाफ टीजिपून धन्य मिर्च चाहिए ऐन्या जाह जतने के लिए अधरक आईए अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं अब हमने सबसे पहले ओरल डाला है पहले आप हांडी या बगोला जो भी आप लोग कहते हैं उसमें ओरल डालके ओल गरम कर लें उसके बार इसमें आप साबुद गरम मसाला डालके तोड़ा कड़कड आलें जब साभून कर शाबून कर जाए तो आप इसमें प्यासरा मिल गाए प्यासरा मिल गाए करने के बार किया जब लाल होजा लाज लाज हो लेगा है कि या तो ब्राउन होने ज़़ा है दो टीस्पून लगसा ब्राइब का निए विग आगा है तेस्टामी वराओनी sensit . छे कमई करें, हो साधीय हम शरी की अफना लिचामी तरक हैं, ब्र मुझाने! कि पिपिन तो एक से दो मिनेट विंडने के बाएं हम इसमें आदा कर दो अधिन लिए सामिने और फिर भुने अधिन के अधिन तो अधिन आदा में एक आपें आप इसमें दुर्ट आपटा दूलिए हाफ टी शुन दाई अधिन नमट वंडी जाते हैं और नाते हम पूंद तब लिए हैं आधिन हम इसले बाह खंब दालें हम ध्यां सब्सक्तार दा तो पीवे डाल के हम दूलेंगे अब हम इसे दो से तीन मेंट ताफ भूनेंगे अब दो से तीन मेंट भूनने के बाद हम इसमें एक या आदा गिला पानी शामिल जाएंगे चिकन आदा गल जाएंगे । हम इसी कण्टरी में चिकन जल्डी गल जाता है और कही दिर से, हमारे बाद समय चिकन कही पह जल्डी गल जाता है। देर से बहराल आप इसमें आदे से एक ग्लास पानी शामिल करके इसको ढग कर पकने दें कम असकम दस मिनट के लिए ओक विवर्स अब दस मिनट के बाद हम लोग चिकन कुछ ऐसी शकल में देख लेगा हम लोगो यह आदा गल चुका है बला आप ने मेडिया माच पे जिक पानी डालने के बाद मीडिया माच पे ढखाना है अब इसमें आलू शामिल परें गया आप अलू इस शेपने काटने अबजे के बाद हम इसे बूनेंगे तकरीबं तीन से चार मिनिट अब पांच मिनिट नॉर्मार मेडिया माच पर भूनने के बार हम इसमें दम लगाने के लिए प्यास के मातर और हमेंगे करने के बार हम इसे मेडियम तू लो की आंच पे आलू गल्यां तक भब कर पकाएंगे अब देखें हमारा सालन बिल्कुर रेडी है और आलू भी गल गए है अब हम इसमें दिशाउट करने से फ़ला है थोड़ा सां न्थानिया और हत्रक डालेंगे और थोड़ी सी बचा लेंगे अब हम इसको थोड़ा सा मिक्ष करेंगे और पूड़ा बन रेंगे हमें के भन्या और अद्रक्स यह मेरी फर्स्ट रेसिपी है व्योर्स आप प्लीज हमें सब हमें कमेंट्स में बनाके हमें कमेंट करिएगा कि कैसी लगी आपको यह रेसिपी बहुत अच्छी हुश्बू आ रही है और बहुत वबर्दस बनी है आप भी ट्राइ करके मुझे कमेंट्स सेक्शन में बताईएगा और हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चाइल को और मुझे यह भी कमेंट करेंगे मैं आपको मजीद और कौशी रेसिपी बनाना सिखाओं उमीद करते हैं को यह रैसी बहुत बहुत पसंद आई होगी अपना ख्याल रखें द्वाओं में याद रखें अगली रेसिपी लेकर जल्द हाजिर होंगी तब तक के लिए अला हाफिस और अगें लाइक शेयर और सब्सक्राइब प्लीज अला झाल